स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम Mock Test no 75 करने वाले हैं और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया हुआ है और इस क्वेश्चन के ज़्यादा चांसेस है एग्जाम में आने की। अब जो पजल के क्वेश्चन है उसमें अब तक आपने देखा होगा जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, सबसे पहला आपका सर्कल वाला भी आ चुका है, आपके फ्लोर बेस्ड सिटिंग अरेंजमेंट भी आ चुका है। अब आपके होप रहता है, देखिए हर बार ज़रूरी नहीं है कि जो पिछली बार आया था उसी फॉर्मेट का इस बार भी आए। तो इस बार जो ज़्यादा चांसेस है वो है आपके पंक्ति बैठक व्यवस्था, सिंगल लाइन या फिर डबल लाइन, द्विपंक्ति बैठक व्यवस्था या फिर स्क्वायर या रेक्टेंगल। अब आपको इस तरह के क्वेश्चन भी करने होंगे क्योंकि बहुत से विद्यार्थी क्या करेंगे, पिछली बार जो फ्लोर बेस्ड आया था उसी की तैयारी करेंगे। देखिए पैटर्न बदल सकते हैं, है ना, क्योंकि ये सभी पजल के ही पार्ट हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि पिछली बार जो आया था इस बार भी वही आएगा। तो इस बार मैंने काफ़ी अच्छा क्वेश्चन इंक्लूड किया हुआ है सिंगल लाइन सिटिंग अरेंजमेंट का। अब ये क्वेश्चन इतना अच्छा है कि आप खुद ही इसे देख सकते हो कि किस लेवल का ये क्वेश्चन है। है ये सिंगल वेरिएबल, एक ही चीज़ हमने इसमें यहाँ सेट करनी है, लेकिन क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, है ना। तो वीडियो को पॉज करो और खुद से ट्राई करो इस क्वेश्चन को करने की, इससे आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो चलिए, अब आपने वीडियो पॉज की होगी, ट्राई किया होगा करने का। अब मैं आपको क्वेश्चन बताता हूँ। यहाँ कहा गया है 10 व्यक्ति है, A B C D E F G H I और जे, एक पंक्ति में बैठे हैं, वे सभी उत्तर की ओर मुख किए हुए हैं। सबसे पहली बात हमें यहाँ से पता लगी कि वो उत्तर की ओर मुंह किए हुए हैं। अगर यहाँ पर ये भी ना आता कि किस ओर मुंह किए हुए हैं तो आपने हमेशा मानकर चलना है उत्तर की ओर मुंह किए हुए हैं। लेकिन अगर यहाँ कहा जाता वो दक्षिण की ओर मुंह किए हुए हैं तो इसका मतलब होता है वो नीचे की ओर देख रहे हैं। इससे आपका लेफ्ट और राइट में चेंजेस आते हैं, ये चीज़ आपको पता होगी। अब यहाँ क्वेश्चन कहा गया है ए पंक्ति के सिरे में दूसरे स्थान पर बैठता है। अब पंक्ति के सिरे में, हिंदी में अगर आप क्वेश्चन को देखोगे, पंक्ति के सिरे में, देखो ये पंक्ति है, इसके तो ये दो सिरे हैं, एक ये और एक ये। अब ये कहाँ बैठा है पता नहीं लग रहा, लेकिन अगर आप क्वेश्चन को इंग्लिश में देखोगे तो बेनिफिट में रहोगे। यहाँ साफ-साफ कहा गया है A sit on second position from one of the end of zero, मतलब एंड ओर से, अंतिम छोर से। अब अगर यहाँ पर ये सिरा ही ना दिया होता, इंग्लिश में भी ना दिया होता तो आप क्या करते, तो हमें दो कंडीशन माननी पड़ती। पहला तो हमने यहाँ ए को माना, दूसरे में हमको यहाँ ए को मानना पड़ता। तो इस प्रकार से हमें क्वेश्चन करना पड़ता, ठीक है। लेकिन आपने हमेशा क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों में पढ़ना है। आगे क्या कहा गया है, डी ए से 4 स्थान दूर बैठता है। अब जो चीज़ मैंने आपको कही थी वो आपने नोट कर लेनी है, चाहे आप यहाँ पॉसिबिलिटी बना सकते हो, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ वाला जो शॉर्ट ट्रिक है वो ज़्यादातर मदद करता है टू वेरिएबल वाले में, है ना। यहाँ पर भी आप शॉर्ट ट्रिक बना सकते हो, आप यहाँ पर भी कंडीशन फुलफिल कर सकते हो, और वो वही बच्चा करेगा जो ज़्यादा कंफ्यूज होता है, है ना। जिसको अच्छी खासी प्रैक्टिस है वो तो सीधे डायरेक्ट ही क्वेश्चन को कर सकता है, ठीक है। तो बेहतर होगा आप अपने आप को जांच लें कि आपकी प्रैक्टिस कैसी है। अब आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं।
डी और एफ़ के बीच में तीन व्यक्ति बैठे हैं। डी उस व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठता है जो जी के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है। पहली कंफ्यूजिंग लाइन। आई उस व्यक्ति के बाएँ ओर दूसरा बैठता है जो सी से सी के बाईं ओर दूसरा बैठता है। दूसरी कंफ्यूजिंग लाइन। अब यहाँ कहा गया है ए और सी पड़ोसी हैं, ठीक है। अब आगे कहा गया है आई और बी पड़ोसी नहीं है। सी जो है और एच के बीच दो व्यक्ति बैठते हैं। बी उस व्यक्ति के दाईं ओर दूसरा बैठता है जो ई के बाईं ओर तीसरा बैठता है। काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी अच्छे लेवल का है। यहाँ पर आपकी अंडरस्टैंडिंग पता लगेगी। अब सबसे पहले हम क्वेश्चन को करते हैं, कैसे करेंगे। ये हमने बनाई पंक्ति और यहाँ बैठे कितने हैं, एक। तो इस पंक्ति में बैठे हैं, ये हमने एक स्ट्रेट लाइन बना दी, ये हमने एक पंक्ति बना ली। अब यहाँ बैठे कितने लोग हैं, तो दस लोग, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस लोग बैठे हैं और वे देख रहे हैं उत्तर की ओर, तो हमें दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर कहा गया है ए पंक्ति के सिरे से दूसरे स्थान पर बैठा है, मतलब जो हमने इंग्लिश में पढ़ा था तो यहाँ साफ साफ लगा पता हमें कि A sits on second position from one of the end of the row, मतलब एंड साइड से सेकंड नंबर पर ए बैठा है। ए यहाँ बैठ गया, ए को तो बैठा लिया। अब आगे क्या कहा गया है, आगे कहा गया है, आगे हमसे कहा गया है कि डी ए से चार स्थान दूर बैठता है। अब यहाँ पर आपको एक ज़रूरी बात मैं बताने वाला हूँ। चार स्थान दूर, अब बहुत से बच्चे क्या करेंगे, चार स्थान दूर का मतलब वो मानते हैं एक दो तीन चार, डी यहाँ आ गया। गलत तरीका है, ये पंक्ति में गलत तरीका है। चार स्थान का मतलब आपने समझना है, चार स्थान का मतलब होता है एक दो तीन चार, इस चौथे स्थान पर कौन आएगा, डी आएगा, ठीक है, यहाँ चौथे स्थान पर डी आएगा। अब यहाँ पर कहा गया है आगे की बात, यहाँ पर ये थोड़ी कहा था कि बीच में चार व्यक्ति आएँगे, यहाँ कहा था चार स्थान आगे है। चार स्थान का मतलब ये होता है, ठीक है, आपने ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। आगे कहा गया है डी उस व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठता है जो जी के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठता है। डी उस व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठता है, तुरंत दाईं ओर बैठता है जो जी के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठता है। अब इस क्वेश्चन को आपने ध्यान से सुनना है। इस क्वेश्चन में अरेंजमेंट असल में जी के रिगार्डिंग की गई है, यहाँ पर जी की सिटिंग अरेंजमेंट बताई गई है। ये जो सेकंड वाली लाइन है ये बस कंफ्यूजिंग करने के लिए दी गई है ना। यहाँ कहा गया है डी के उस व्यक्ति के तुरंत दाएँ बैठता है वो व्यक्ति, मतलब जो भी वो व्यक्ति है वो डी के तुरंत दाएँ, उस व्यक्ति के तुरंत दाएँ ओर बैठता है, मतलब ये जो व्यक्ति है इसकी जिसके रिगार्डिंग बात कही गई है इसके तुरंत दाईं ओर डी बैठता है, ठीक है। आगे कहा गया है जो मतलब ये व्यक्ति जी के दाएँ दूसरे स्थान पर है। अब जी के दाएँ दूसरे स्थान पर मतलब पहला दूसरा, तो जी कहाँ आएगा, तो जी आएगा यहाँ पर, तो पहला दूसरे स्थान पर आएगा वो व्यक्ति, है ना। तो इस प्रकार से हमें जी की जगह पता लग चुकी। बहुत से बच्चों को नहीं पता लगा होगा, मैं बता देता हूँ, मैं फिर से समझा देता हूँ। देखो यहाँ कहा है कि डी उस व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठता है, डी उस व्यक्ति के उस व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठता है जो एफ, जो जी के दाएँ दूसरे स्थान पर बैठता है, जो जी के दाएँ दूसरे स्थान पर, जब जी यहाँ होगा तभी तो ये दाएँ दूसरे स्थान पर है, है ना। इसका मतलब जी के हमें यहाँ पर जगह पता लग चुकी है, तो यहाँ पर कौन आएगा, जी। अब यहाँ कौन पर्सन आएगा ये हमें नहीं पता, ठीक है, इसे हम ऐसे ही रख लेंगे। अब आगे बात कही गई है कि आई उस व्यक्ति के बाईं ओर बैठा है जो सी के बाईं ओर दूसरा बैठा है। अभी हमें सी का पता नहीं तो सी हम क्यों बैठाएँ, ठीक है। आगे देखते हैं, ए और सी पड़ोसी है, ए और सी पड़ोसी है, तो ए और सी पड़ोसी है तो सी यहाँ भी आ सकता है, सी यहाँ भी आ सकता है। लेकिन एक चीज़ आप पढ़िए, जब भी ऐसी पॉसिबिलिटी बनती है तो आपने सी, जैसे यहाँ पर सी के दो कंडीशन बढ़ रहे हैं, तो सी के रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन दी गई है उसे हमने देखना है। तो सी के रिगार्डिंग यहाँ पर हम देखेंगे तो सी के रिगार्डिंग यहाँ पर यह बात कही गई थी कि आई उस व्यक्ति के बाईं ओर दूसरा बैठता है जो सी के बाईं ओर दूसरा बैठा है। अब सी के बाईं ओर दूसरा, अब बाईं ओर दूसरा कहा गया है तो पहला दूसरा है ना। अब यहाँ देखो ये बाईं ओर दूसरा, मतलब आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए कि आई उस व्यक्ति के बाईं ओर दूसरा बैठा है जो सी के बाईं को दूसरा बैठा है, सी के बाएँ को दूसरा। अब सी के बाएँ को दूसरा आप देखोगे यहाँ पर एक दूसरा, यहाँ पर वो व्यक्ति आना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर अब हमें दो कंडीशन लेनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन पूरा बन रहा है। तो यहाँ पर आप दो पॉसिबिलिटी ले लो, यहाँ ए आएगा, यहाँ पर आएगा। चलो एक बार मैं यहाँ मानकर चलता हूँ सी यहाँ पर है, और पहली दूसरी कंडीशन में ये मानकर चलूंगा कि सी यहाँ पर है। अब आगे देखते हैं आगे क्या कहा गया है। सी और एच के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं। अब ये यहाँ पर मेन लाइन है, सी और एच के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं। अब यहाँ पर हम सी और एच के बीच में दो व्यक्ति बैठा सकते हैं। यहाँ पर देखो एक दो, यहाँ पर एच आएगा, लेकिन क्या हम यहाँ पर दो व्यक्ति बैठा सकते हैं? एक दो, यहाँ एच थोड़ी आएगा, यहाँ तो डी बैठा हुआ है। इसका मतलब ये कंडीशन हमारी गलत हो चुकी। इसका मतलब अगर आप और कंडीशन देखोगे जो सी से रिगार्डिंग, जो सी से रिलेटेड है, तो आपको क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ हमें पता लग चुका। अब हम उस क्वेश्चन को भी कर सकते हैं जो यहाँ पर कहा गया था। अब यहाँ पर हम इस लाइन को पढ़ते हैं कि आई उस व्यक्ति के बाएँ दूसरा बैठा है जो सी के बाएँ दूसरा बैठता है। सी के बाएँ दूसरा कौन बैठा है, ठीक है, सी के बाएँ मतलब इस ओर को हमने देखना है, सी के बाएँ दूसरा यहाँ पर कोई व्यक्ति बैठा है तो आई उस व्यक्ति के बाईं ओर दूसरा है, तो बाईं ओर दूसरा है एक दो, आई यहाँ पर आएगा, है ना। आई के बारे में ये बात कही गई है, जैसे हमने पहले वाला क्वेश्चन solve किया था ना जी वाला, वैसा ही आई का भी था। यहाँ कहा गया कि आई उस व्यक्ति के बाईं ओर दूसरा बैठा है जो सी के बाएँ दूसरा बैठा है, मतलब वो व्यक्ति जिसके बारे में यहाँ बात हो रही है वो सी के बाएँ दूसरा बैठा है और इसके बाएँ दूसरा आई बैठा है। तो ये हमें क्वेश्चन solve हो चुका है यहाँ से। अब यहाँ कहा गया है बी उस व्यक्ति के दाईं ओर दूसरा बैठता है जो ई के बाईं ओर तीसरा बैठा है।
अब यहाँ कहा गया है बी उस व्यक्ति के दाईं ओर दूसरा बैठा है जो ई के बाईं ओर तीसरा बैठा है। ई कहाँ बैठा होगा? अब यहाँ एक चीज़ आप मुझे बताओ, क्या हम ई को यहाँ बैठा सकते हैं? नहीं बैठा सकते। क्यों नहीं बैठा सकते? यहाँ कहा है कि बी उस व्यक्ति के दाईं ओर दूसरा बैठता है जो ई के बाएं तीसरा बैठा है। तो ई का बाएं तीसरा एक दो तीन, यहाँ तो डी आ रहा है, मतलब ई यहाँ नहीं आएगा। ई हमारा या तो आ सकता है यहाँ पर, ई यहाँ पर आ सकता है या ई यहाँ आ सकता है। लेकिन अगर लॉजिक वाली आप बात देखोगे, ई को अगर हम यहाँ या यहाँ बैठाएंगे तो बायां तीसरा यहाँ से क्या हम निकाल पाएंगे? क्योंकि क्वेश्चन में साफ कहा गया है कि बाईं ओर तीसरा बैठा है ई के। अब ई के बाईं ओर तीसरा क्या हम यहाँ बैठा सकते हैं? क्या पॉसिबल है? नहीं है ना, तो ये कट हो जाएगा, तो ये कट हो जाएगा। इसका मतलब जो ये स्टार था यहाँ पर ई आएगा, यहाँ ई आएगा, तो ही बी उस व्यक्ति के दाएं दूसरा बैठा है जो ई के बाएं तीसरा बैठा है। तो जो ई के बाएं तीसरा बैठा है, जो ई के बाएं तीसरा बैठा है, जो भी वो व्यक्ति है, है ना, जो भी वो व्यक्ति है उसके बी उस व्यक्ति के दाएं दूसरा है, तो दायां दूसरा मतलब बी यहाँ पर आएगा, दाएं दूसरा यहाँ पर आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को फिर से समझा देता हूँ मैं। बी उस व्यक्ति के बाएं दूसरा बैठा था, मतलब जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति ई के बाएं तीसरा बैठा है, तो ई के बाएं तीसरा एक ही व्यक्ति आ सकता है यहाँ पर, क्योंकि ई यहाँ पर ही आएगा तो ही ई ये व्यक्ति यहाँ आएगा। तो इस व्यक्ति के दाएं दूसरे स्थान पर बी बैठा है, तो दाएं दूसरे स्थान पर हमने बी को बैठा लिया। तो बस यहाँ से क्वेश्चन हमारा अरेंज हो चुका। अब आगे क्या कहा है, आगे हम देखते हैं। क्वेश्चन हमारा पूरा फुलफिल हो चुका, लेकिन हमारी कंडीशन तो अभी भी अधूरी है। ए पंक्ति के सिरे में दाएं दूसरा बैठा है, ठीक है, ये भी हमने किया कि दूसरे स्थान पर बैठा है। डी ए से चार स्थान दूर बैठा है। डी और एफ के बीच में तीन व्यक्ति है, यहाँ पर हमने एक चीज़ मिस कर दी। डी और एफ के बीच में तो डी यहाँ है, एफ के बीच में तीन व्यक्ति है, एक दो तीन, तो एफ यहाँ आएगा, तो ये व्यक्ति भी हमें मिल चुका, तो ये व्यक्ति भी हमें मिल चुका। यहाँ कौन आएगा, यहाँ पर आएगा एफ, एफ आ चुका। अब एक व्यक्ति बचा है, उसे तो हम सीधे ही अरेंज कर सकते हैं, वो है जे। तो लो पूरा क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो चुका। अब किसी को भी कोई डाउट हो इस क्वेश्चन में तो मुझे बता सकता है। काफ़ी अच्छे लेवल का ये क्वेश्चन था। अब ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आपको लगेगा ये इजी है, लेकिन जब आप इसके वर्ड्स देखोगे किस प्रकार से कंफ्यूज करता है तो ये काफ़ी टिपिकल और मुश्किल हो जाता है। इसमें शॉर्ट ट्रिक अब बच्चों का यही डाउट होगा कि इसमें जो आपने शॉर्ट ट्रिक बताई थी उसे अप्लाई कैसे करेंगे, उसे अप्लाई कैसे करते हैं। आपको मैं शॉर्ट ट्रिक लिखना बता देता हूँ। जैसे यहाँ कहा था कि ए जो है पंक्ति के सिरे मतलब अंतिम सिरे से दूसरा बैठा, तो आप इस प्रकार से इसको लिख सकते थे, आप इस प्रकार से इसे लिख सकते थे डी ए से चार स्थान दूर बैठा हुआ है, तो कौन, डी ए से चार स्थान दूर बैठा है, इस प्रकार से आप इसे लिख सकते थे, है ना। डी और एफ के बीच में तीन व्यक्ति है, डी और एफ के बीच में तीन व्यक्ति है, इस प्रकार से। बस आपकी अंडरस्टैंडिंग कितनी है ये यहाँ पर पता लग जाती है, मतलब आप किस प्रकार से सोचते हो, किस प्रकार से आप क्वेश्चन को लिख सकते हो, है ना। और ये ट्रिक आप वहाँ पर ज़्यादा इस्तेमाल करो जहाँ पर टू वेरिएबल क्वेश्चन आते हैं। ऐसे सिंपल क्वेश्चन में उतना इसको यूज़ नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर आपको जैसे ये लाइन कही गई थी कि डी उस व्यक्ति के तुरंत दाईं ओर बैठा है जो जी के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, तो इसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो इस ट्रिक को आपने हर जगह यूज़ नहीं करना, आप कर सकते हो, ये आपके अंडरस्टैंडिंग लेवल पर डिपेंड करता है, ठीक है।
तो ये इसका सॉल्यूशन था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। question यहाँ से कैसे पूछे जाएंगे ये तो काफ़ी ईजी होता है। आपसे कहा जा सकता है कि शुरुआत से या फिर पंक्ति के अंतिम सिरे से तीसरे स्थान पर कौन है, अंतिम सिरे से तीसरे स्थान पर तो एक दो तीन यहाँ पर जी आएगा। शुरुआत से तीसरे स्थान पर कौन है, बी है। बी के दाएं तीसरे स्थान पर कौन है, तो एक दो तीन आई है। चलो एक question आपके लिए कमेंट सेक्शन पे, ठीक है, आपने मुझे बताना है कि आई के बाएं दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, आई के बाएं दूसरे स्थान पर कौन बैठा है। देखो इजी question है, आपने बस कमेंट कर देना है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और शेयर आपने ज़रूर करना है। ऐसे ही वीडियोस आपको मिलती रहेगी, इससे आपके Hp police constable की तैयारी बेहतर हो जाएगी, क्योंकि एक से एक बढ़कर हम यहाँ पर रीजनिंग के question ला रहे हैं और ये होते भी पाँच मार्क्स के हैं, ये पजल के question होते भी पाँच मार्क्स के हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।